असलावलेकुम वीवर्स, वेलकम तू मैं न्यू रेसिपी, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी लाल भाजी की रेसिपी, बहुत ही आसामती रेसिपी है, बन करके त्यार हो जाती है, और ये लाल साग जो होता है ये बहुत ज़्यादा फायदे मंद होता है, अगर आपको खून की कमी है, तो आप प्रॉपर इसको अपनी डायट में शामिल कीजिए, थोड़ी सी भाजी आप रोजाना बनाईए, एक कटोरी आप रोज खाईए, इतनी भी आपकी खून की कमी होगी, तो वो तूर हो जाएगी, तो यहाँ पर मैंने एक किलो साग लिया था, इसको अपर पानी निकल जाए, और इसको दो निकल जाए, और इसको दो से तीन पानी से धोएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी मिट्टी होती है, तो इसलिए इसको साफ करके धोएगा, तो अब चलिए चलते हम लोग अपनी रेशिपी की तरफ, जहाँ पर हम बनाएंगे बहुत ती स्पून कलाउंजी, और साथ में हम दो से तीन कलियां जो हैं लहसुन की ले लेंगे, उनको कट करके हम इसमें डाल देंगे, आप चाहे तो ऐसी तरह से साबित भी डाल सकते हैं, लहसुन को डाल देंगे, और लहसुन को हम थोड़ा सा गोल्डन प्राई करेंगे, जब जातुन अच्छे से गोल्डन प्राई हो जाएगा, फिर उसके बाद हम इसमें प्याज को डाल देंगे, प्याज को हमें, यहाद दिला दूँ, अगर आपको में रेसिपी पसंद आ रहे हैं ता जो लोग मेरे चैनल पर ना हैं, वो प्लीज चैनल को स्सक्राइब कर दीजि तब हम इसमें हरी मिर्ची डाल देंगे, हरी मिर्ची थोड़ी ज़्यादा क्वांटिती में डाल येगा, पाकी भाजी थोड़ी चटपटी बने, तो ये हरी मिर्ची जो मैं यहाँ पर इस्तिमाल कर दूँ हूँ, बहुत जादा ये तीखी वाली हरी मिर्च है, और अगर तीन मिनट हाई फ्लेम पर ही ढूलेंगे तब प्र बाद में हम इसमें नमक डालेंगे नमक हम कफो जब भाजी अच्छ समा सब्सकर chilli नहीं है क्वाम कर दो पर थैं धोरेंगे वरह दूंचा दूलिए हो ला-धो कर से नमक पर गारग दॉसाहिए दो तिन माट के लिए भूल लेंगे जब तक कि ये थोड़ी सी सॉफ्ट नहीं हो जाती है देखें देखेंगे आपके कितनी ज़्यादा भाजी थी अभी और अब धीर धीरे कम हो गई है तो इस तरह से हम भाजी को कर लेंगे उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे अब हम भाजी को कवर कर देंगे तो यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग इसमें नमक डाल लीजे और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिला लेंगे मिलाने के बाद हम इसको cover कर देंगे cover करके 10 मिनट के लिए इसको cook करेंगे बीच में हम इसको खोल करके देखेंगे तो देखें बहुत सारा पानी इसमें छोड़ देती है भाजी अभी हमने इसको high flame पर पकाया ना बहुत सारा गैस वो पानी सुखाने में ही ले लेती है तो इस तरह से आप इसको थोड़ा सा और cover कर दीजिए ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो और सूख जाए उसके बाद फिर आप देखें तो भाजी हमारी भून चुकी है अभी भी इसमें थोड़ा सा मौश्यर है अगर आप चाहें तो इस तरह से भी इसको खा सकते हैं इसका जो पानी होता है वो भी बहुत अच्छा लगता है या फिर आप इसको पूरी तरह से भून लीजिए तो हाई फिलेम करके इसको दो-तीर मिट के लिए अच्छी से भून लीजिए तो यहाँ पर देखें भाजी जो अमारी बन करके रेडि हो चुकी है बहुत ही टेस्टफुल यह भाजी लगती है आप इसको दाल चावल के साथ खाईए रोटी के साथ खाईए अल टाइम यह भाजी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और बहुत ज़्यादा यह फायदे मन भी होती है अगर आपको खून की कमी है तो आप जरूर एक कटोरी नाश्ते में या फिल लंच में कभी भी आप एक कटोरी यह लाल भाजी खाईए आपकी खून की कमी देखेगा बहुत जल्दी से दूर हो जाएगी वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसको लाइक कर दीजिएगा और आगे शेयर भी कर दीजिएगा और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा मिलते हम आपसे अगली रासिपी में जब तक के लिए अल्ला हाफिस